Hello guys, welcome back to the new video. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, दोस्तों अगर आपके पास कोई भी एक Credit Card है, चाहे वो SBI का हो, HDFC का हो, Axis bank का हो, चाहे किसी भी अदर बैंक का हो, तो दोस्तों आप चाहते हो कि आपके पास एक दूसरा कार्ड हो, यानी कि आप वो दूसरे बैंक का Credit Card लेना चाहते हैं, बट आपके पास अभी फिलहाल कोई इनकम प्रूफ नहीं है, क्योंकि पहले जब आपके पास Credit Card आपने लिया था तो शायद आपके पास जॉब थी या आप कोई काम करते थे, बिजनेस छोटा मोटा कुछ भी लगा लो, एंड अभी आपके पास कोई भी प्रूफ नहीं है, एंड फिर भी आप जो है इमरजेंसी के लिए कोई भी Credit Card एक लेना चाहते हैं, या फिर आपके पास सब कुछ है भाई, ठीक है, सब डॉक्यूमेंट्स हैं, बट आप Credit Card apply नहीं कर पा रहे हैं और आपको जो है एक कार्ड की हो जरूरत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो है card to card कैसे अप्लाई करते हैं ये आप लोगों को पूरा प्रोसेस बताऊंगा, and card to card apply करने के लिए आपके पास क्या क्या प्रूफ होने चाहिए, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना होगा। तो वैसे अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कैसे आप जो है credit card to credit card apply कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना। एंड दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, एंड मेक श्योर इस वीडियो को देखने के बाद जब आप कार्ड अप्लाई करेंगे card to card, तो आपका जो कार्ड है अप्रूव भी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले मेरे हाथ में जो है यहाँ पे लगभग 10 Credit Card है। एंड सबसे पहला जो मेरा Credit Card है वो SBI का था, जो कि सिंपली सेव Credit Card था दोस्तों, जो कि मेरा फर्स्ट Credit Card बना था। एंड उस टाइम पे मेरी सैलरी की बात करें तो दोस्तों बहुत ही कम सैलरी थी उस टाइम मेरी, 10 से 11 हज़ार मेरी सैलरी थी जब मैंने जॉब स्टार्ट की थी। तो दोस्तों मेरा पहला Credit Card बना था SBI की तरफ से। एंड ये दोस्तों कैसे बना था उस टाइम पे, वैसे 10,000 सैलरी अगर आपकी है तो आपको कोई भी Credit Card नहीं देगा, कोई भी बैंक को कोई भी Credit Card नहीं देगा। बट मेरा Credit Card 10,000 में क्यों बना था? देखो सीधी सी बात है, जब किसी भी बैंक को अपने टारगेट पूरे करने होते हैं, अपनी लीड्स पूरी करनी होती है मंथ के, ईयर के एंड में, तो उस टाइम पे आपका जो Credit Card है अप्रूव होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो उन्हीं समय में मेरा जो पहला Credit Card है वो बनाया गया था। तो वह जिस कंपनी में मैं काम करता था उस कंपनी का पूरा बैंक जो था वो ओरिएंटल बैंक के उसमें आता था, तो सभी एम्प्लॉय के जो अकाउंट थे वो ओरिएंटल बैंक में थे। एंड दोस्तों ओरिएंटल बैंक का ही मेरा अकाउंट था। तो गाइस ओरिएंटल बैंक के जो बैंक के मैनेजर हैं या फिर बैंक के एजेंट वगैरह होते हैं वो जो है ऑफिस के अंदर विजिट करते रहते थे। एंड दोस्तों ऐसे ही उन्होंने विजिट किया था तो उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट ले लिए। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या आप Credit Card अप्लाई करना चाहते हैं, तो मैंने कहा कि चलो यार अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने में कोई पैसा तो लग नहीं रहे, तो आप अप्लाई कर दो। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपकी सैलरी कितनी है, तो मैंने कहा कि मेरी सैलरी तो अभी 10 से 11 हज़ार है। तो उन्होंने चेकआउट किया, क्योंकि वहाँ पर तो पूरा डिटेल उनके पास होती है कि हाँ इसकी कितनी सैलरी आती है। तो वहाँ पर उन्होंने पूरा क्रॉस चेक कर लिया कंपनी के थ्रू, तो देखा एक्चुअल में जो इसकी सैलरी है वो 10 to 11,000 है, एंड कट कटा के जो है थोड़ा सा कम आता है। बट गाइस तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आपका जो कार्ड है हम यहाँ से अप्लाई कर रहे हैं एंड ये कार्ड आपका जो है अप्रूव होगा, ये तो मेरे को गारंटी है कि अप्रूव हो जाएगा, बट इसमें लिमिट कितनी मिलेगी वो कोई गारंटी नहीं है। देखो अगर सैलरी कम है आपकी एंड आपका कोई भी कार्ड अप्रूव हो जाता है तो सबसे पहले आपको जो लिमिट है वो 15 से 20 हज़ार ही मिलेगी, इससे ऊपर नहीं मिलेगी। इतनी भी ज़्यादा है हो सकता है कम ही मिल जाए, बट मेरे केस में मेरे को 21,000 जो है लिमिट मिल गई थी। मेरी 11,000 सैलरी थी एंड 21,000 मेरे को Credit Card में लिमिट मिल गई। तो गाइस सबसे पहला Credit Card बना था वो SBI का था, ओरिएंटल के थ्रू मैंने Credit Card को अप्लाई किया था, बट बना था वो SBI का, क्योंकि उस टाइम ओरिएंटल का SBI के साथ जो है कोलैबोरेशन था, तो उस टाइम पे जो है मेरा कार्ड बन गया था दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जब आपका एक कार्ड बन जाता है, लाइक अगर आपके पास भी मान के चलता हूँ कि कोई एक Credit Card है एंड आप चाहते हैं कि मेरा कोई दूसरा Credit Card बन जाए, तो दोस्तों card to card बनाने के लिए सबसे पहले तो जैसा दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि सबसे पहला मेरा जो Credit Card बना था वो SBI का था, सिंपली सेव Credit Card था, 21,000 उसकी लिमिट थी। तो दोस्तों जब मैंने दूसरा Credit Card apply नहीं किया था ऑनलाइन, बट मेरे को जो है डायरेक्ट ऑफर आने शुरू हो जाते थे, बैंक की तरफ से कॉल आनी शुरू हो जाती है, एजेंट कॉल करने शुरू कर देते हैं, या फिर जब आप देखते होंगे आप कभी किसी मॉल में जाके शॉपिंग करने जाते हो, खाना खाने जाते हो, या रिलायंस फ्रेश में आप कोई सामान परचेज करना चाहते हो, तो वहाँ पे रिलायंस फ्रेश में या फिर बिग बाजार या फिर आपका मॉल के अंदर जो है बैंक के एजेंट घूमते रहते हैं, किसी भी बैंक के हो सकते हैं, वो Axis bank के, SBI bank के, HDFC bank के, सभी तरह के जो है वहाँ पे बंदे आपको मिल जाएंगे। एंड वो खुद आपको नॉक करके आपको बोल लेंगे कि सर क्या आप Credit Card apply करना चाहते हैं, हम फलाने बैंक से हैं, हम ढिमके बैंक से हैं, ठीक है। तो उस टाइम पे अगर आपका सिबिल अच्छा होता है दोस्तों तो वैसे ही Credit Card बन जाता है आप लोगों का। बट गाइस अगर आपके पास ऑलरेडी Credit Card है, अगर आप उनको बताओगे कि मैं ऑलरेडी जो है SBI का Credit Card यूज़ कर रहा हूँ एंड वो SBI का ही बंदा है जो Credit Card apply कर रहा है, तो वो बोलेगा कि सर आपका SBI का दूसरा Credit Card भी बन जाएगा, अगर आप ऑलरेडी Credit Card यूज़ कर रहे हो तो दूसरा Credit Card आप अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला क्वेश्चन क्या होगा दोस्तों उसका, सबसे पहला क्वेश्चन ये होगा दोस्तों कि आपके Credit Card की लिमिट कितनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बताना कि आपके कार्ड की लिमिट है 21,000। जैसे मेरे की 21,000 थी दोस्तों, उस टाइम पे जो है मेरे को कोई इशू नहीं हुआ। उस टाइम पे अगर 21,000 लिमिट थी तो कोई इशू नहीं है, मतलब मिनिमम 20,000 आपकी लिमिट होनी चाहिए Credit Card की, जो आप पुराना Credit Card आप यूज़ कर रहे हो। दूसरी चीज़ है कि वो Credit Card एक्टिव होना चाहिए। ये नहीं है कि आपने कार्ड लिया तो था बट आपने उसको यूज़ ही नहीं किया, कोई स्टेटमेंट ढंग से जनरेट ही नहीं हुई है, हर मंथ स्टेटमेंट उसकी खाली आती है, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तीसरी जो कंडीशन है वो यहाँ पे जो है कार्ड एक्टिव होने के साथ साथ जो है उसके अंदर जो भी आप लिमिट यूज़ करते हो, जो आपकी ट्रांजेक्शन होती है, जब आपने जो है उस कार्ड की स्टेटमेंट आपसे मांगी जाएगी ना, जब आप कार्ड अप्लाई करेंगे तो पुराने कार्ड की स्टेटमेंट मांगी जाएगी एंड उस कार्ड की स्टेटमेंट के अंदर जो है उस टाइम आपके कार्ड के अंदर 40% बैलेंस अवेलेबल होना चाहिए। अगर 30,000 लिमिट है तो उसके अंदर एटलीस्ट 15,000 जो है अवेलेबल होना चाहिए, 20,000 अवेलेबल होना चाहिए, तभी आपका जो कार्ड अप्रूव किया जाता है दोस्तों। उसके बाद जो आपका जो Credit Card है दोस्तों पुराने वाला, वो 3 to 6 month पुराना होना चाहिए। अगर इससे पुराना नहीं है, अगर 3 महीने से पुराना कार्ड नहीं है, अभी 1 या 2 मंथ ही हुआ है, फिर उसके बाद उस कार्ड के बेस पे आप दूसरा कार्ड अप्लाई नहीं कर सकते। बट अगर 3 महीने एंड 6 महीने के बीच की बात है, आपके कार्ड की 3 से 6 स्टेटमेंट जनरेट हो चुकी है, तो आप उस कार्ड की लेटेस्ट जो आपकी लास्ट स्टेटमेंट होगी वो आप दे सकते हैं एंड उस स्टेटमेंट के बेस पे जो है आपका card to card apply हो जाएगा। चाहे आप SBI card apply कर रहे हैं, चाहे Axis bank का, चाहे आप Axis bank का अप्लाई कर रहे हैं या फिर HDFC का अप्लाई कर रहे हैं, तो हर बैंक का आप एटलीस्ट 1 से 4 Credit Card यूज़ कर सकते हो। जैसे मेरे पास SBI के 4 Credit Card हो चुके थे, उसके बाद HDFC के मेरे पास जो है 2 Credit Card है, तीसरा मैंने स्विगी का Credit Card apply किया था।
एंड Axis bank के मेरे पास 2 credit card है। तो ऐसे आप हर बैंक के कम से कम 4 credit card यूज़ कर सकते हो। डिपेंड करता है आपने कैसे यूज़ करना है, कैसी आपकी कंजप्शन है, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। बट कार्ड को अप्लाई करने के लिए मेन कंडीशंस हैं, वो ही 4 कंडीशंस है। लिमिट आपकी कम से कम 30,000 होनी चाहिए, कार्ड एक्टिव होना चाहिए दोस्तों, एंड कार्ड को यूज़ करते हुए एटलीस्ट 3 से 6 महीने हो जाने चाहिए, एंड स्टेटमेंट आपको देनी होगी लास्ट उस स्टेटमेंट के अंदर उस टाइम पे आपके कार्ड के अंदर जो लिमिट है वो अवेलेबल होनी चाहिए 40%, ठीक है। अगर आपने पूरा कार्ड यूज़ कर रखा है, आपने 20% बचाया हुआ है, तो उस टाइम पे वो स्टेटमेंट है रिजेक्ट हो जाएगी। तो आपको जो है कम से कम 40% आपको उस कार्ड के अंदर बचा के रखना है, तब आपको वो लास्ट स्टेटमेंट है उनको सबमिट करनी है। तो कैसे आपको यहाँ पे जो 4 बातों का ध्यान रखना है, इन 4 बातों का ध्यान रखोगे तो आप किसी भी बैंक का credit card apply कर सकते हो, credit card to credit card. तो इसके लिए आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देना पड़ेगा, कोई भी डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कराना है। देखो अगर तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो, कोई भी कार्ड एप्लीकेशन जो है apply online कर रहे हो, तो वहाँ पे आपसे पैन नंबर मांगेगा, मोबाइल नंबर मांगेगा, तो वहाँ पे आपसे जो है वो ऑप्शन पूछेगा कि आपका इनकम प्रूफ क्या है, आप सैलरीड हो या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉय हो। तो वहाँ पे आपको चूज करना होगा ऑप्शन कि आप सैलरीड पर्सन है या फिर सेल्फ एम्प्लॉय हो। बट गाइस वहाँ पे कुछ बैंक तो आपसे कोई भी सैलरी स्लिप नहीं डिमांड करेंगे, आपसे सीधा वहाँ पे पूछेंगे कि आप सैलरीड पर्सन हो, ठीक है, आपने सैलरीड पर्सन सेलेक्ट किया, आपकी साल में सालाना इनकम कितनी है आपने वो डाल दी, उसके बाद आपने जो एप्लीकेशन है वो सबमिट कर दी, तो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है। उसके कुछ देर बाद आपको जब बैंक की तरफ से कॉल आती है, एजेंट की कॉल आती है कि आपने जो है credit card को अप्लाई किया था एंड आपकी जो केवाईसी है, केवाईसी पेंडिंग है, या फिर आपका वो फिजिकल केवाईसी करेंगे या फिर वीडियो केवाईसी करेंगे। तो कुछ केस में तो आपकी वीडियो केवाईसी हो जाती है, साथ के साथ ही पैन कार्ड आधार कार्ड अपने साथ रखना है, आपकी सेल्फी होगी एंड वीडियो केवाईसी साथ में कंप्लीट हो जाती है। जैसे ही आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट होती है दोस्तों, उसके कुछ दिन बाद ही आपका जो कार्ड अप्रूव कर दिया जाता है, क्योंकि अगर आपके कार्ड का जो प्रोसेस है वीडियो केवाईसी तक चला जाता है तो आपके 101% चांसेस होते हैं कि आपका जो कार्ड है अप्रूव हो जाता है दोस्तों। 7 to 10 working days के अंदर आपका कार्ड अप्रूव करके आपके घर पर डिलीवर भी कर दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। अगर दोस्तों आपको जो है वीडियो केवाईसी नहीं करानी है तो आप जो है उसको फिजिकल केवाईसी भी करा सकते हैं। तो जिस भी बैंक का आपने credit card apply किया होगा वहां से एजेंट को एक मतलब कि शेड्यूल बना दिया जाता है उसका, भाई आपसे फ़ोन करके पूछ लेते हैं वो कि आप कब घर पे अवेलेबल होंगे, कब ऑफिस में अवेलेबल होंगे। आपको वो टाइम देना होता है उनको कि इस टाइम पे आप अवेलेबल होंगे, तो वहाँ पे वो घर पे आके या ऑफिस में आके आपका फिजिकल केवाईसी करेंगे। वहाँ पे भी जो है Aadhaar card, PAN card and आपकी सेल्फी होगी। तो वही जैसे आप वीडियो केवाईसी में प्रोसेस करते हैं वही चीज़ आपको जो फिजिकल केवाईसी में करनी होती है। Then उसके बाद आपका जो कार्ड है अप्रूव हो जाता है 101% दोस्तों, ठीक है। तो ऐसे ही आप card to card apply कर सकते हैं, किसी भी बैंक का कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सभी कार्ड के जो मैंने लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दिए दोस्तों, यहाँ से जाके आप डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सेम प्रोसेस होगा, पर्सनल डिटेल डालनी होती है, चाहे ऑफलाइन अप्लाई करो चाहे वह ऑनलाइन अप्लाई करो। बाकी आप चाहते हैं तो ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं, बैंक में जाके जिस भी बैंक का आप credit card apply करना चाहते हैं उस बैंक की ब्रांच में आप जाएंगे एंड वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बट उस केस में थोड़ा सा ये इशू रहता है कि आपके पास ना वो पूछेंगे कि आपका इस बैंक में खाता है या नहीं है, तो अगर आपके पास उस बैंक का खाता नहीं होगा तो थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो उस टाइम पे कार्ड आपका वो अप्लाई नहीं करेंगे। बट ऑनलाइन आप जो है कर सकते हैं जब आपके पास खाता हो या फिर नहीं हो दोस्तों। तो गाइस होप करता हूँ कि जानकारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए गाइस मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।